इडली सांभर चटनी, आपकी यही फरमाइश थी ना? तो चलो आपकी फरमाइश पे आज बनाया जाए ऐसी ही Soft और Spongy इडली। देखिए हमारी इडली कितनी Soft और स्पंजी बनी है। आप भी ऐसे बनाना चाहते हैं तो इस वीडियो को अंत तक देखिए। साथ में मैं आपको बहुत सारे टिप्स और ट्रिक्स भी दूँगी कि ऐसे इडली आप कैसे बनाएँ। आप एक कोई भी कटोरी छोटा चावल ले लीजिए या इडली राइस भी ले सकते हैं। उसी के साथ आप उड़द दाल या बिना छिलके की जो उड़द होती है वो आप ले लीजिए। मैं इस कटोरी से मेजरमेंट लूँगी। तीन कटोरी चावल, एक कटोरी दाल, एक चमचा मेथी दाना को धोकर आप भिगो दीजिए। इसे आपको छः से आठ घंटे तक भिगो के रख देना है। फिर उसके बाद आप छः से आठ घंटे बाद देखिए और एक कटोरी पोहा ले लीजिए, उसको भी आप 15-20 मिनट के लिए भिगो दीजिए। जब ये सब अच्छे से भीग जाए तो इसको पीस के इसका ऐसे बैटर बना दीजिए। देख रहे हैं कैसे बना है। इसके बाद आप इसको फर्मेंट होने के लिए 12 घंटे तक रख सकते हो। देखो 12 घंटे बाद आपका भी ऐसा ही फर्मेंट होना चाहिए। देखिए कैसे दिख रहा है ये। जब आपका भी ऐसे ही फर्मेंट हो जाए तो बस उसमें आप थोड़ा सा नमक डाल दीजिए स्वाद अनुसार और उसको ऐसे चला दीजिए जैसे अभी हम चला रहे हैं। फिर आप एक इडली का सांचा ले लीजिए, उसमें थोड़ा सा ग्रीसिंग कर लीजिए तेल या घी के साथ। हमने थोड़ा तेल लिया है, आप घी भी ले सकते हैं। जब आपका ये ग्रीसिंग अच्छे से हो जाए तो आप एक चमचे या कड़छी की मदद से ये जो Idli batter है ये आप इसमें डाल दीजिए। देखो हम कैसे अच्छे से डाल रहे हैं, ये बाहर गिर ना जाए, बाहर गिरेगा तो इडली का शेप बिगड़ जाएगा। उसके बाद हमने पानी इसमें थोड़ा डाल के गर्म कर लिया था। तो जब पानी अच्छे से गर्म हो जाए तो आप सारे सांचों को रख के इसको फुल गैस पे, मानिएगा फुल गैस पे आपको 10 से 12 मिनट रखना है। देखो 10 से 12 मिनट बाद कैसे स्टीम आने लगी। उसके बाद आप गैस बंद कर लीजिए, थोड़ा सा इसे ठंडा होने दीजिए। जब ठंडा हो जाए तो आप इसे निकाल के ऐसे साइड में रख दीजिए। जब साइड में रख देने के बाद में और ठंडा हो जाए तो आप देखिए इडली अपने आप ही निकलने लगेगी। मैं आपको यहाँ चाकू से दिखा रही हूँ, लेकिन चाकू की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। इडली देखिए ऐसे ही स्पंजी और Soft बनेगी। अगर आप जैसे हमने कहा है वैसे ही आप करेंगे तो आपकी भी इडली बिल्कुल ऐसे ही बनेगी। बना के देखिए, हमें बताना कमेंट्स में कि आपकी इडली भी ऐसी बनी है कि नहीं। कितना सही लगेगा इस इडली को सांभर और चटनी के साथ खाने में। मेरा तो पर्सनल फेवरेट है Soft इडली। अगर आपको सांभर और चटनी की रेसिपी भी चाहिए तो बताना।